हाय फ्रेंड, जय जगन्नाथ। Dilus Vlog में आपका स्वागत है। Tirupati tour का मेरा दूसरा वीडियो है, पार्ट टू। पिछले वीडियो में मैंने बताया था तिरुपति आने की क्या सुविधा है, आने के बाद आप रुकने के लिए जो मंदिर ट्रस्ट का रूम आपको कैसे मिलेगा, होटल आपको कहाँ मिलेगी, सर्वदर्शन टिकट आप कैसे करेंगे, ऑनलाइन टिकट कैसे करेंगे, अगर पैदल मार्ग से आप tirupati balaji mandir जाना चाह रहे हो कैसे जाएंगे, अगर बस या पर्सनल गाड़ी करके तिरुपति बालाजी आना चाह रहे तो कैसे आएंगे, छोटी सी बड़ी इन्फॉर्मेशन उस वीडियो में मैंने दिया है। उस वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। अगर अभी तक तो कोई वीडियो आप लोगों ने नहीं देखा होगा तो देख लीजिए, तिरुपति टूर के बारे में आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। इस वीडियो में आपको जानकारी मिलने वाली है tirupati balaji mandir पहुंचने के बाद वहां रुकने की क्या सुविधा है, फ्री लॉकर आपको कहां मिलेगा, अन्न प्रसाद आप कहां प्रसाद सेवन कर सकते हैं, आप सर्वदर्शन टिकट या ऑनलाइन जो दर्शन टिकट करके आए कौन से गेट से आप एंट्री करेंगे। इस वीडियो में आपको छोटी सी बड़ी पूरी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। बिना स्किप के वीडियो एंड तक जरूर देखिए। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। अगर चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए अभी प्रभु बालाजी के दर्शन के लिए चलते हैं। पिछले वीडियो आप लोगों ने अगर मेरा देखा होगा तो हम बालाजी मंदिर दर्शन के लिए तिरुपति से तिरुमला जा रहे थे। इसी पहाड़ियों के रास्ते से बस से हम जा रहे थे, वहीं से मैं अभी शुरुआत कर रहा हूँ। यही पहाड़ियों से रास्ता सुंदर सा नज़ारा देखते हुए अभी हम तिरुमला पहुंचेंगे। तिरुमला पहुंचने के बाद एक इंपॉर्टेंट चीज़ अभी याद रखिए, अगर आप सर्वदर्शन टिकट किए हैं या ऑनलाइन पेड टिकट आपने किया है, टिकट में आपका टाइम स्लॉट दिया गया होगा और गेट नंबर लिखा गया होगा, तो उसी हिसाब से प्लान करिए, क्योंकि तिरुमला का जो टूर है एक दिन का टूर है। अगर सुबह आपका बारह एक बजे तक दर्शन हो जाता है तो साइट सीन करने के लिए तीन चार घंटा लगेगा, तो एक दिन में टूर आपका कंप्लीट हो जाएगा। अगर शाम का स्लॉट आपका है तो सुबह पहले साइट सीन कर लीजिए, उसके बाद बालाजी मंदिर दर्शन कर लीजिए, तो एक दिन में हो जाएगा। जरूर कोशिश करिए किसी भी प्रकार का एक टिकट जरूर लीजिए, क्योंकि अगर बिना टिकट का आप जाएंगे तो कम से कम आठ दस घंटा जरूर लगेगा, क्योंकि हर वक्त यहाँ लाखों भीड़ रहते, हर दिन कम से कम साठ से अस्सी हजार लोग यहाँ दर्शन करते। तो अगर बिना टिकट का आप यहाँ आए तो दर्शन का टाइमिंग कितने बजे आपका आएगा तो आपको मालूम नहीं है, तो आपका दो दिन भी यहाँ लग सकता है। मतलब एक दिन दर्शन करने में निकल जाएगा, दूसरे दिन आपको साइट सीन करना पड़ेगा। अगर साइट सीन नहीं करना चाहते हैं तो दर्शन करके आपको नीचे आना पड़ेगा तिरुपति। तो उसी हिसाब से आप प्लान करिए। अगर दर्शन टोकन आपको मिल जाता है तो एक दिन में आपका टूर कंप्लीट हो जाएगा।
अभी हम तिरुमला पहुंच गए। तिरुमला पहुंचने के बाद अगर यहाँ आप रुकना चाह रहे हैं तो पहले से टीटीडी वेबसाइट, जैसे मैंने बताया था पिछले वीडियो में, उस वेबसाइट का नाम है W W dot Tirumala dot O R G. उनका ऐप है टीटी देवस्थानम। पहले से इस ऐप से आप रूम और दर्शन टिकट बुकिंग कर सकते हैं। इससे आसानी होगी यहाँ रुकने में, नहीं तो यहाँ तो लाखों के तादाद में यहाँ लोग आते हैं तो यहाँ रूम मिलना मुश्किल है। यहाँ आपको लॉकर मिल जाएगी लेकिन रूम मिलना थोड़ा मुश्किल है। कोशिश करिए पहले से दर्शन टिकट और रूम ऑनलाइन बुकिंग करके ही आइए और डेढ़ दो महीना पहले से ही उस वेबसाइट से आप रूम बुकिंग कर सकते हैं। साथ ही साथ आने से बुकिंग नहीं होगा। अभी हम पहुंच गए, जो सामने देख रहे हैं माधव नीलयम पीएससी 2, यहाँ मुंडन होता है। मुंडन के लिए यहाँ बहुत सारा जगह है। मेन है आपका के के सी, यहाँ 24 आवर मुंडन होता है। और आपका जो जो जगह का नाम है मैं बता देता हूँ, श्री वेंकटेश्वर रेस्ट हाउस, वहाँ भी मुंडन होता है। Shri Padmavati rest house, Saptagiri rest house, ऐसे अलग अलग आपका जगह बनाया गया है। H B C, G N C, P S C one, P S C two, ऐसे अलग अलग जगह पर यह मुंडन के लिए फैसिलिटी किया गया है। मुंडन या मुंडन को यहाँ कल्याणम कहते हैं। तो मुंडन इनका एक मान्यता है, मुंडन करने के बाद प्रभु बालाजी का दर्शन के लिए जाते हैं। मुंडन हॉल है देखिए सामने किया गया है, यहाँ फ्री ऑफ कॉस्ट मुंडन होता है। मुंडन के लिए सिर्फ आपको एक ब्लेड लेना पड़ेगा, ब्लेड भी फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है। एक टोकन देते हैं, टोकन नंबर लिखा होता है टोकन पर। यहाँ जितने भी मुंडन करने के लिए लोग बैठे हैं वहाँ टोकन ऊपर उनका नंबर लिखा है, उसी नंबर का देख के वहाँ खड़े हो जाए, आपका मुंडन कर देंगे। मुंडन हॉल में आपको बहुत तरह के फैसिलिटी मिलते हैं। मुंडन करने के बाद नहाने के लिए टॉयलेट बाथरूम का व्यवस्था किया गया है। यहाँ सामान वगैरह रखने के लिए लॉकर भी किया गया है, पीने का पानी, सब प्रकार के यहाँ सुविधा है। मुंडन करने के बाद यहाँ ऐसा मान्यता है, मुंडन करने के बाद बालाजी का दर्शन किया जाता है। चलिए अभी जो लोग चाहे यहाँ मुंडन कर सकते हैं। अभी चलिए मुंडन करने के बाद दर्शन करने के लिए जो टोकन आपको दिया गया है उसके गेट नंबर लिखा है, वहाँ कैसे जाएंगे वो मैं आपको आगे बताऊंगा। अभी मैं जा रहा हूँ श्री वराह स्वामी का दर्शन करने के लिए। यहाँ मान्यता है तिरुपति बालाजी के दर्शन से पहले श्री वराह स्वामी का दर्शन किया जाता है। थोड़े आगे जाने के बाद राइट साइड आपको एक पुष्करिणी दिखेगा, वहाँ लोग स्नान करते हैं। स्नान करने के बाद वराह स्वामी का दर्शन करते हैं, उसके बाद तिरुपति बालाजी दर्शन के लिए जाते हैं। ये सामने देखिए ब्लू कलर का बोर्ड लगा हुआ है, लेफ्ट साइड आरो मार्क यहाँ दिया गया है। अन्न प्रसाद अगर आप ग्रहण करना चाहते हैं तो इसी रोड से आप अन्न प्रसाद के लिए जा सकते हैं।
इसी रास्ते से आगे जाने के बाद tirupati balaji mandir का मुख्य द्वार आप लोगों को दिखेगा। इस सीढ़ियों से जब आप नीचे जाएंगे, ये सामने देखिए जूता स्टैंड है, यहाँ जूता पहले से ही यहाँ जूता रख लीजिए। इसीलिए मैं बता रहा हूँ, अगर सर्व दर्शन टिकट या दिव्य दर्शन टिकट आप लोगों को मिला है, आप जिस लाइन में अभी जाएंगे मैं आगे दिखाऊंगा, वहाँ आपका मोबाइल अंदर रिसीव किया जाता है काउंटर रखने के लिए, लेकिन जूता रखने के लिए नहीं है। जूता आपको बाहर रास्ते पे वहाँ रख के जाना पड़ेगा। तो यहाँ से एक आपको मुश्किल होगी क्या, जब आप दर्शन करके बाहर निकलेंगे तो यही मेन गेट से ही आप निकलेंगे, लेकिन जूता आपका जहां होगा दो किलोमीटर के दूरी पर, तो वहां फिर आपको जाना पड़ेगा जूता लेने के लिए, क्योंकि वहां जूता स्टैंड नहीं है। इसीलिए मैं छोटी-छोटी इंफॉर्मेशन आप लोगों को दे रहा हूं कि इस परेशानी में खुद में फंसा हूं, तो इसीलिए आप लोगों को बता रहा हूं, क्योंकि कोई भी जब जाए मेरा वीडियो आप लोग देख रहे हैं, आपको कोई परेशानी ना हो, तो इसीलिए जूता यहाँ रख लीजिए, क्योंकि आप जिस भी जगह से लाइन दिए होंगे तो मेन गेट से ही सबको निकलना है। यह निकलने के बाद यहीं से आप जूता ले लीजिए। मोबाइल अंदर रखने के लिए जगह है, मैं दिखाऊंगा। मोबाइल और रिसीव करने के लिए जब आप लाइन दे के जाएंगे, मोबाइल वो लोग रिसीव कर देंगे। बाहर निकलने के बाद, मंदिर के सामने निकलने के बाद वहाँ भी दिखाऊंगा मोबाइल आपको कहाँ मिलेगा, वो भी अलग सा काउंटर किया गया है, मोबाइल आपको मिल जाएगा, लेकिन जूता का स्टैंड वहाँ नहीं है, तो जूता यहीं रख लीजिए। लेकिन जो लोग आपका थ्री हंड्रेड रुपीज़ वाला टिकट किए हैं, जो आपका आपका पहले से थ्री हंड्रेड या फाइव हंड्रेड रुपीज़ देके आपका दर्शन टिकट किए हैं, उन लोगों के लिए फैसिलिटी क्या है, जब वो, वो लोग एंट्री करेंगे वहाँ आपका मोबाइल, जूता, सामान जो भी है आप रख सकते हैं। मंदिर से जब बाहर निकलेंगे, मंदिर के अपोजिट सामने एक काउंटर किया गया है, मंदिर के दिखाऊंगा मैं आगे आप लोगों को, वहाँ आपका सामान मोबाइल सब मिल जाएगा। लेकिन जूता आप यहीं रख लीजिए, आपको आसानी होगी लेने पे। चलिए अभी आगे चलने के बाद ये राइट साइड आपको दिखा होगा, यहाँ पुष्करणी है, यहाँ स्नान कर लीजिए। जो पुष्करणी है और देखिए लोग सब उस तरफ स्नान कर रहे हैं। स्नान करने के बाद बराह स्वामी का दर्शन कर लीजिए। उसके बाद बालाजी मंदिर दर्शन करने के लिए आपको लाइन लगाना पड़ेगा, क्योंकि बालाजी मंदिर यहाँ से आप डायरेक्ट एंट्री नहीं कर सकते। आपका गेट नंबर लिखा है, कम से कम एक एक गेट का दूरी है डेढ़ किलोमीटर, दो किलोमीटर, तीन किलोमीटर, अलग अलग सब गेट किया गया है। आपका टोकन में जब टिकट दिया गया दर्शन का, उसमें आपका नंबर लिखा है, उसी गेट के पास आपको जाना पड़ेगा। उसी गेट से जाने के लिए आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। मैं आगे आपको बताऊंगा आप कैसे वहां पहुंचेंगे।
ये सामने जो देख रहे हैं tirupati balaji mandir का मुख्य द्वार है। यहाँ जाने के टाइम में यहीं से राइट साइड आप जाएंगे लड्डू काउंटर आपको मिलेगा। लड्डू काउंटर में भी बहुत भीड़ रहती है क्योंकि tirupati balaji mandir का जो लड्डू है बहुत ही फेमस लड्डू है। अगर भीड़ का टाइम होगा तो एक डेढ़ घंटा भी यहाँ लग सकता है लड्डू के लिए। लड्डू का प्राइस है फिफ्टी रुपीज़। चाहे आप घर के लिए लड्डू ले सकते हैं। ये सामने जो मंदिर का मुख्य एंट्रेंस आप लोग देख रहे हैं, मुख्य द्वार है, इससे इसीलिए मैं द्वार आप लोगों को दिखा रहा हूँ। आपको जो भी आपने दर्शन पास किए हैं, दिए पाँच सौ रुपया वाला हो, तीन सौ रुपया वाला हो, या सर्वदर्शन टिकट हो, दिव्य दर्शन टिकट हो या फ्री टिकट हो, आप जिस भी तरह के टिकट किए होंगे सब लाइन देने के बाद ये मुख्य द्वार के पास आएंगे। लास्ट में एक ही लाइन जाएगा मंदिर के अंदर। जिस जगह से आप लाइन दिए हैं लास्ट में एक लाइन हो जाता है। उसी के बाद इस जो मुख्य द्वार दिखा रहे हैं इसी द्वार से आप एंट्री करेंगे, इसी द्वार से आप एग्जिट करेंगे। चलिए मैं आगे आप लोगों को दिखाता हूँ जो एक लाइन लास्ट में होगा कितने लोग वहाँ लाइन देके, ये देखिए जो लाइन अभी लगा हुआ है, देखिए मंदिर के अंदर लोग जा रहे हैं, इसी लाइन से आगे चलिए पूरा लाइन लगा हुआ है। देखिए बैरिकेड में सब अंदर लाइन देके एक ही लाइन में लास्ट में ये आपको एंट्री करना पड़ेगा। उसके बाद यही मुख्य द्वार से आप बाहर निकलेंगे। तो यहाँ जो सामने आप जब आए, मैं जो दिखा रहा था जहाँ अगर जूता रखे होंगे तो आपको किधर भी जाना नहीं पड़ेगा, तो यहीं से आपको जूता मिल जाएगा। और मोबाइल के लिए मैं आगे आप लोगों को दिखाऊंगा मोबाइल आपको कहाँ मिलेगा। ये देखिए सामने मेरा बेटा जा रहा है, उसका मुंडन मैंने किया था। अब ये मंदिर का देखिए मुख्य द्वार है, यहीं से देखिए लोग सब जा रहे हैं, यहीं से आपको जाना पड़ेगा। यहीं से बाहर निकलने के बाद आपको मंदिर का ठीक ऑपोजिट है जो देख रहे हैं ऑपोजिट आपको मोबाइल वगैरह उसका काउंटर मिलेगा। जब आप बाहर निकलेंगे लाइन देने के बाद वहां जाके आपका सामान कलेक्ट कर सकते हैं। ये सामने देखिए हाथी, हाथी आपका tirupati balaji mandir का हाथी यहाँ पूजा किया जाता है। हाथी को यह पूरा घुमाता है चारों ओर। हाथी का आशीर्वाद लेने के लिए लोग देखिए जा रहे हैं, दस पचास जो भी खुशी से आप दे सकते हैं, हाथी के आशीर्वाद ले सकते हैं। मंदिर का मुख्य द्वार से जब आप बाहर निकलेंगे, बाहर निकलने के बाद लेफ्ट साइड आप अन्न प्रसाद के लिए जा सकते हैं। सामने की तरफ अगर जाएंगे आपका मोबाइल जूता वगैरह जब आपका सामान रखे होंगे वहां आपको मिल जाएंगी। ये देखिए अन्न प्रसाद का मुख्य द्वार है। अन्न प्रसाद के लिए भी यहाँ बहुत भीड़ लगती है, लेकिन इतना बड़ा अन्न प्रसाद हॉल बनाया गया है, जितने सारे लोग भी आएंगे एक ही साथ आपको खाना मिलता है। तो अलग अलग फ्लोर भी बनाया गया है, लोग लाइन देके अन्न प्रसाद के लिए जा रहे हैं। अन्न प्रसाद का यहाँ तीन टाइम यहाँ मिलता है, ब्रेकफास्ट मिलता है, लंच मिलता है, डिनर मिलता है। ब्रेकफास्ट का जो टाइमिंग है सुबह आठ बज के तीस मिनट पर ब्रेकफास्ट का टाइमिंग शुरू होता है, दस बज के तीस मिनट पर बंद होता है। उसके बाद लंच का टाइम शुरू होता है दस बज के तीस मिनट से दोपहर को चार बजे तक लंच दिया जाता है। उसके बाद डिनर, डिनर शाम को पाँच बजे शुरू होता है, रात को दस बज के तीस मिनट पर बंद होता है। ये देखिए अन्न प्रसाद जहाँ मिलता है, हॉल के अंदर बहुत ही बड़ा सा एक पेंटिंग बनाया गया है। यूट्यूब में, ऑनलाइन में, गूगल में ये पेंटिंग आप लोगों ने जरूर देखा होगा। तो यह बहुत ही खूबसूरत सा एक पेंटिंग बनाया गया है। देखिए प्रभु विष्णु बीच में देखिए जो बालाजी खड़े हैं, ये उसका पहाड़ का जो नज़ारा है वो किया गया है। बहुत ही सुंदर सा पेंटिंग है और इतना बड़ा हॉल यहाँ बनाया गया है, एक ही साथ हजारों के संख्या में लोग यहाँ खाना खा सकते हैं। जरूर यह प्रसाद सेवन के लिए आप लोग आइए। अन्न प्रसाद हॉल से जब आप बाहर निकलेंगे, निकलने के बाद ये मेन रोड के तरफ चले हैं। ये सामने देखिए ब्लू कलर का बस स्टैंड बना हुआ है, जो रेड कलर का बस दिख रहा है, ऐसे बस आपको 10-15 मिनट में एक बार दिख जाएगा। इसी बस स्टैंड में आप खड़े हो जाइए। दर्शन टिकट में आपका जो गेट नंबर लिखा है तो आपको गेट ढूंढने की जरूरत नहीं है, यहीं पर खड़ा हो जाइए, फ्री ऑफ कॉस्ट। उसी गेट में बस लेके आपको ड्रॉप कर देगा। अगर बस डिले देरी होती है, जो सामने जीप देखिए खड़ा है, ये शेयरिंग में आपको बीस रुपया में जो भी गेट आपको लिखा है गेट नंबर, तो वो उसी गेट में आपको लेके ड्रॉप कर देंगे। तो वहां से आपको लाइन लगाने के बाद आपका टिकट के हिसाब से आपको टाइम लगेगा। अगर थ्री हंड्रेड रुपीज़ टिकट किए तो तीन चार घंटा में दर्शन हो जाएगा। अगर सर्वदर्शन या दिव्य दर्शन टिकट लिए है तो पाँच छः घंटा लगेगा। अगर फ्री दर्शन आप जा रहे तो कम से कम आठ दस घंटा लगेगा। चलिए अभी दर्शन के लिए चलते हैं। अभी हम पहुंच गए हैं सर्वदर्शन टिकट काउंटर के पास। यहाँ से आपको लाइन देकर अंदर जाना पड़ेगा। जैसे मैंने बताया था यहाँ जूता रखने के लिए जगह नहीं है, तो बाहर आपको जूता रख के जाना पड़ेगा। तो मंदिर के पास मैंने जो दिखाया था वहीं पर आप जूता रख लीजिए। जब आप मेन गेट से बाहर निकलेंगे वहाँ से जूता कलेक्ट कर लीजिए। तो इसी रास्ते से आप आगे जाना पड़ेगा। बीच बीच में एक बड़ा सा हॉल आएगा, वहाँ आपको एक डेढ़ घंटा दो घंटा बैठना भी पड़ सकता है। बीच बीच में हर तीन घंटा में आपको मिल्क, कॉफ़ी, टी प्रोवाइड किया जाता है। इसके अंदर आपको टॉयलेट का सुविधा है, आरओ वाटर का सुविधा है। मोबाइल अभी इसके अंदर आपको अलग अलग काउंटर बना हुआ है, मोबाइल वहां रख के जाना पड़ेगा। तो बाकी का जो व्यू है मैं नहीं दिखा सकता, पहुंचने के बाद बाकी का आपको जानकारी दूंगा। चलिए अभी बालाजी का दर्शन के लिए चलते हैं। ये सामने देखिए ब्लू कलर का बोर्ड लगा हुआ है, मंडप आप देख रहे हैं, ठीक मंदिर का ऑपोजिट है। आगे सामने देखिए तिरुपति बालाजी का मंदिर है, आगे दिख रहा होगा आप लोगों को। इस मंदिर का ठीक ऑपोजिट है आपको देखने को मिलेगा ये मंडप। इस मंडप के पास आप आ जाइए दर्शन करने के बाद। यहीं से आपको मोबाइल लगेज जो भी आपने रखा होगा यहीं पर काउंटर है, आपको मिल जाएगा। मोबाइल लेने के लिए या सामान लेने के लिए आपका जो टिकट दिया होगा उसमें आपका नंबर लिखा होगा, काउंटर का नंबर, उसी काउंटर पे के पास जाइए, आपको सामान आपको मिल जाएगा।
अभी हमारा tirupati balaji mandir में बढ़िया सा दर्शन हो गया है। सर्व दर्शन टिकट में हमें छः घंटा लगा दर्शन करने के लिए। अगर आप 300 बार टिकट किए होगे तो आपका 3-4 घंटा में आपका दर्शन हो जाएगा। अगर बिल्कुल भी टिकट नहीं किए होगे तो कम से कम आपको 8-10 घंटा लग सकता है। कोशिश करिए जब यहाँ दर्शन के लिए आ रहे पहले से ऑनलाइन 300 वाला टिकट कर लीजिए, नहीं तो यहाँ आने के बाद मैंने जैसे बताया था मेरे पिछले वीडियो में, लाइन दे के सर्व दर्शन टिकट कर लीजिए तो ही आपको 5-6 घंटा में दर्शन हो जाएगा। और बाकी का यहाँ का जो tirumala का साइट सीन है एक दिन में आप कंप्लीट कर सकते हैं। tirupati balaji mandir darshan करने के बाद tirumala में आपको बहुत ही बढ़िया बढ़िया साइट सीन देखने को मिलेगा, वो सब मैं दिखाऊंगा आप लोगों को नेक्स्ट ब्लॉग पे। वीडियो हमारा यहीं पर समाप्त होता है। बड़ी मेहनत से इस वीडियो को आपके लिए मैं बनाया हूँ। इस दोनों पार्ट में बहुत सारा इन्फॉर्मेशन मैंने दिया हूँ। दोनों पार्ट को वीडियो अगर आप लोग देखते हैं तो यहाँ जब आप घूमने के लिए आएंगे तो बहुत ही आसानी होगी आप लोगों को घूमने में। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग पे। अगर मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। जय जगन्नाथ।